सर्दियों में अक्सर कपड़ों और स्वेटरों पर रुए लग जाते हैं। आज मैं उनको निकालने की टिप्स बताऊंगी। सबसे पहली टिप्स में हमें टेप चाहिए। टेप का छोटा हिस्सा हम काट कर उसे इस तरह से चिपकाते हुए रुए निकालेंगे। बड़ी आसानी से ये रुए निकल जाते हैं। जब ये टेप रुओं से भर जाए तो हम दूसरा पार्ट ले लेंगे टेप का और इसी तरह से निकालते जाएंगे। इस तरह से ये बाजू साफ होती जाएगी। देखिए बड़े आराम से ये निकल जाते हैं। सेकंड टिप में हमें ब्रश चाहिए, टूथब्रश। उसको इस तरह से लगाते हुए हम रुओं को खींचते हुए बाहर निकालते जाएंगे। सारे रुए ब्रश के अंदर आ जाएंगे। इस तरह के रुए शर्ट पर तब लगते हैं जब कोई नई वुलन जैकेट पहन ली जाती है तो उसके रुए शर्ट पे आ जाते हैं। उनको छुटाने के लिए हम इस तरह से ब्रश का या टेप का यूज़ कर सकते हैं। देखिए ब्रश में सारे रुए फंसते जा रहे हैं और शर्ट साफ होती जा रही है। अब देखिए मैं निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए ये रुए निकल आए। थर्ड टिप्स के अंदर हमें, अगर हमारे पास ये बड़ा ब्रश है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हम ब्रश को खींचते हुए रुए निकालते जाएंगे। इस ब्रश में रुए फंसते जा रहे हैं और शर्ट साफ होती जा रही है। ये पीछे का हिस्सा शर्ट का साफ हो चुका है। अब हमारे पास जो woolen sweater होते हैं उन पे भी रुए लग जाते हैं। उनको निकालने के लिए हमारे पास नया तरीका है। ये देखिए ये बर्तन धोने वाला स्क्रब है, इसका यूज़ करेंगे हम। इसको इस तरह से रुए निकालेंगे। आपको ये ध्यान रखना है कि जो इस डायरेक्शन में डिजाइन जा रहा है उससे अपोजिट डायरेक्शन में खींचेंगे तो रुए आसानी से निकल जाएंगे। जिस तरह से मैं कर रही हूँ, स्क्रब को ऐसे रगड़ते जाएंगे तो रुए बाहर की तरफ उड़ते जाएंगे और निकलते जाएंगे। ये देखिए ये बाजू साफ हो चुकी है और ये रुए यहाँ पर पड़े हैं। इसी तरह से हम बाकी पार्ट को भी साफ कर लेंगे।
मैं घर के कामों की दूसरी तरह की वीडियो भी बनाती रहती हूँ, उनको देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।
ये देखिए sweater साफ होता जा रहा है। फिफ्थ टिप के अंदर अगर आपके पास रेगमाल है तो उसको इस तरह से फोल्ड कर कर उसी तरह से जैसे स्क्रब से खींचते हुए हमने रुए निकाले थे उसी तरह से इस रेगमाल का यूज़ करेंगे। रेगमाल से भी बड़े आराम से रुए निकल जाते हैं और आपका sweater साफ हो जाएगा। रेगमाल को सैंड पेपर भी कहते हैं। ये आपको हार्डवेयर की दुकान से इजीली मिल जाएगा। पाँच रुपए का आता है ये। इस तरह से आप दूसरे sweater और शॉल वगैरह के भी रुए निकाल सकते हैं। ये देखिए ये बाजू साफ हो चुकी है।
और रुए देखिए यहाँ पड़े हुए हैं। ये 6 टिप्स के अंदर हमें रेजर चाहिए, उसमें हम ब्लेड लगाएंगे। बहुत ध्यान से करना है ये काम। हम अगर रेजर को इस तरह से आराम से नीचे की तरफ चलाएंगे तो एक भी रुआ नहीं निकलेगा। इसके लिए आपको करना ये है कि रेजर को इस तरह से उंगली से प्रेशर देते हुए 45 एंगल पे ऊपर की तरफ उठाते हुए और नीचे की तरफ प्रेशर देते हुए रुए खींचने हैं। तो ये आराम से सारे रुए खींचते हुए नीचे लेता आएगा और ये रुए साफ हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से रुए नीचे आते जा रहे हैं। ये काम आपको बहुत ध्यान से करना है। साइड के किनारों पर दबाव बिल्कुल नहीं लगाना, नहीं तो स्वेटर फट जाएगा। अच्छा होगा कि निचले सिरे पर आप पहले काम करें, बाद में बड़े हिस्से पर आएं। ये देखिए इस तरह से रुए निकलते जाएंगे और स्वेटर साफ होता जाएगा। जब ब्लेड में भर जाए तो इस तरह से खोलकर और फूंक मारकर इसे झाड़ना है। बहुत ध्यान से काम करना है ब्लेड से। हम सर्दियों में इस तरह से कारपेट वगैरह बिछाते हैं, उस पर भी रुए निकल आते हैं, तो उसके लिए भी हम रेजर का यूज़ करेंगे और कारपेट इस तरह से साफ हो जाएगा। इन टिप्स की हेल्प से आप किसी भी तरह के रुए घर पर आसानी से निकाल सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। रेजर का यूज़ हमें बहुत ध्यान से करना है। ये देखिए सारे रुए रेजर के अंदर फंस गए हैं।